हेलो एवरीवन, कैसे आप लोग? I hope आप अच्छे होंगे। Welcome to the amazing platform of PhysicsWallah। मेरा नाम है ओम और आप देखना शुरू कर चुके हैं एक प्यारी खूबसूरत सी सीरीज जहां पे हम 10 मिनट के अंदर एक कॉन्सेप्ट सीखते हैं और 4 नंबर को सिक्योर करने की कोशिश करते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के थ्रू। चलिए जी, हम बातचीत करने यहां पर extraction of iron पर। हमें क्या करना है? हमें iron एक्सट्रैक्ट करना है। कहां से? उसके ओर से। और क्या पढ़ा हुआ है आपने? हेमेटाइट। हेमेटाइट का फॉर्मूला शायद आपको आता होगा, ऐसा मैं मान के चल रहा हूं। वो है भैया Fe2O3। भैया इसके दो और होते हैं, हमें पढ़ाए गए थे, hematite and magnetite, H and M। अगर आपका नाम H से है तो उसका नाम आप समझ लीजिए M से हो सकता है, हम मुझे भी पता नहीं है, ठीक है जी। तो ये क्या है? हेमेटाइट। हेमेटाइट को याद रखने का तरीका होगा 2 3, तो एक बढ़ा करके अगला, क्योंकि H पहले आ रहा है M बाद में, तो आप ऐसे सोचिएगा कि 3 एंड 4, ठीक है, 2 3 अगला हो जाएगा 3 4, है ना। निश्चित रूप से फालतू बातें लग सकती हैं बट दिमाग में टिकता है। क्या हेमेटाइट के लिए हमने क्या लिखा है? 2 3, और मैग्नेटाइट में क्या होगा? Fe3O4। अक्सर आप इन्हीं दोनों में कंफ्यूज होते हैं उनके फॉर्मूले को लेकर के, ठीक है। वैसे H and M किसी ब्रांड का भी नाम है शायद, है ना। आइए अगला देख लेते हैं। अच्छा जी, अब हमारे पास क्या है? extraction of iron कराना, तो आप ऐसे समझना हमने क्या करा, Fe2O3 को कंसंट्रेट कर लिया, साफ सुथरा कर लिया है। हमारे पास ये समझिए, हमारे पास ये मौजूद है, साफ सुथरा मौजूद है। हमें उससे इसे extraction करना है किसका? iron का। कैसे निकालेंगे, उसका क्या तरीका है? उसका तरीका भैया ब्लास्ट फर्नेस यूज करा जाएगा। ब्लास्ट फर्नेस कैसा दिखता है? कुछ ऐसा दिखता है हमारी एनसीईआरटी के अंदर। अच्छा जी, यहाँ पे देखिएगा जो फर्नेस वाला हिस्सा होता है ना, एक्चुअली फर्नेस यहाँ लगाया जाता है, इस वाले पोर्शन पे, इस वाले पोर्शन पे फर्नेस लगा रहता है। एक्चुअली ना ये बहुत बड़ी भट्टी होती है, सर आपको छोटा सा दिख रहा है, ठीक है जी। यहाँ पे सबसे ज़्यादा टेम्परेचर होगा और जैसे जैसे ऊपर जाएंगे टेम्परेचर क्या होगा, कम होता जाएगा। सुनिएगा कहानी, इसमें हम क्या करते हैं, और लाइमस्टोन एंड कोक, इनको क्या करते हैं, मिला देते हैं, ठीक है। इनका बुरादा तैयार करते हैं, पाउडर, फिर इनका हम इनके अंदर मिला देते हैं। मिलाने के बाद ध्यान समझना, एकदम पाउडर नहीं होगा, तो इसमें क्या करते हैं, मिला देते हैं। अब सुनना कहानी, जब मिलाते हैं, अच्छा एक बात बताओ, आगे बढ़ूं उससे पहले आप बताओ कि लाइमस्टोन क्या होता है। चलिए लाइमस्टोन क्या होता है, और तो समझ में आ गया सर Fe2O3 है। लाइमस्टोन क्या है सर? चूने का पत्थर, CaCO3 है ना। CaO क्या होता है बताइएगा जरूर कमेंट में, ठीक है। CaCO3, Coke, Coke का मतलब क्या है? कार्बन। तो इन तीनों चीजों को आपने यहां से डाला हुआ है और हीट के प्रेजेंस की वजह से कुछ कहानियां ऐसी होने वाली हैं जिससे आपको iron मिल जाएगा। तो चलिए समझा देता हूं पूरी कहानी को। देखिए यहां पर क्या होगा, ओवरऑल प्रोसेस एक बार में सीखेंगे, सारे के सारे लोग ओवरऑल प्रोसेस एक साथ सीखेंगे। Fe2O3 को हम क्या करते हैं, रिड्यूस करते हैं। क्या यूज करके? कार्बन मोनोऑक्साइड यूज करके। कार्बन मोनोऑक्साइड को यूज करके हम इसको रिड्यूस करते हैं। रिडक्शन का मतलब होता है ऑक्सीडेशन नंबर का कम होना। यहां पर iron पर प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट है, तो आगे देखिएगा हम इसमें कन्वर्ट कर देते हैं Fe3O3 O four में। Fe3O4 में क्या होगा, एट बाई थ्री आएगा। आप निकाल के चेक करिए, एक iron का आएगा एट बाई थ्री, जो कि थ्री से क्या हो जाएगा कम। यहाँ पे प्लस थ्री है, यहाँ थ्री से कम, इसका मतलब सीओ ने क्या करा, रिडक्शन करा, किसका, इस अपने ऑक्साइड का, है ना, अपने ओर का। अच्छा जी, अभी हमारे पास जो Fe3O4 है इस पे और कार्बन मोनोऑक्साइड रिएक्शन करेगा। कार्बन मोनोऑक्साइड के रिएक्शन के बाद ये जो एट बाई थ्री था वो पहुंच जाएगा ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस टू में, तो ये हो जाएगा FeO। ठीक, अब जो हमारे पास FeO मिला, इस FeO को कार्बन मोनोऑक्साइड भी रिड्यूस कर सकता है और कार्बन भी रिड्यूस कर सकता है। ध्यान देना, कार्बन भी रिड्यूस कर सकता है और कार्बन मोनोऑक्साइड भी रिड्यूस कर सकता है। रिडक्शन के बाद क्या होगा, CO यहां से क्या करेगा, ऑक्सीजन ले लेगा, तो अपने आप को CO2 gas बना करके निकल जाएगा और यहां से हमारा iron एक्सट्रैक्ट हो जाएगा, बाहर निकाल लेंगे हम फिर इसको। ठीक है जी, हम कार्बन डालेंगे तो क्या होगा, कार्बन मोनोऑक्साइड गैस मिलेगी और वो देखिए कार्बन मोनोऑक्साइड गैस यहां से निकल के बाहर आ जाएगी और हमें iron मिल जाएगा, ये हमें iron मिल जाएगा। तो ये यहाँ पे दो तरीके से करते हैं, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना इस लाइन को। जो हमारा कार्बन मोनोऑक्साइड है ना, वो लोअर टेम्परेचर रेंज में बहुत अच्छा काम करता है। कम टेम्परेचर रेंज में कार्बन मोनोऑक्साइड एक अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट होता है। ये जब आपको इलिंगम डायग्राम पढ़ाऊंगा तो मैं आपको बता दूंगा। ठीक है जी, तो ये क्या है भैया, लोअर टेम्परेचर रेंज में carbon monoxide as a reducing agent काम करता है और वो इनके ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करके CO2 gas बना देगा और हमें ये मिल जाएगा Fe। ठीक है जी, तो ये क्या हो गया, एक्सट्रैक्ट हो गया। हमने शुरुआत कहां से करी थी, Fe2O3 से, बना क्या दिया, iron. ठीक है जी, अब कार्बन जो यूज करते हैं वो हायर टेम्परेचर रेंज पे होता है। हाई टेम्परेचर रेंज पे आपको carbon as a reducing agent use करने की आजादी है, क्योंकि वहीं पे वो काम ही अच्छे से कर पाता है। फिर क्या करता है वो, इनका ऑक्सीजन को लेकर के इस तरीके से आपको iron मिल जाता है एक्सट्रैक्ट होकर के। ठीक है, अब रिएक्शन के माध्यम से समझेंगे और आनंद आएगा। आइए यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे टेम्परेचर रहेगा 2170 डिग्री। एक बार तो neet में यही पूछ लिया था शायद कि हाईएस्ट टेम्परेचर कितना होता है। ठीक है जी, तो यहाँ पर क्या 2170 है, ये 1570 है, इसके बाद 1270 है, इसके बाद 1070 केल्विन। ठीक है जी, तो देख लीजिए जैसे जैसे आप ऊपर जा रहे हो टेम्परेचर कम होता जा रहा है। हम क्या करने वाले हैं, इधर ऑक्सीजन को इसमें ब्लो कराने वाले, ऑक्सीजन डालने वाले, एयर डालने वाले हैं। ठीक, तो ऊपर से जो कार्बन आएगा, ऊपर से कार्बन आ रहा ना भाई, ये क्या था, कोक मतलब क्या था, कार्बन। कार्बन आएगा तो कार्बन और नीचे से जा रहा ऑक्सीजन आपस में रिएक्शन करके कार्बन मोनोऑक्साइड या CO2 gas बना देंगे। तो जो गैसेस निकलेंगी वो यहां से देखिए निकल जाएंगी, exhaust gases CO and CO2। इतनी बात समझ में आ गई है? यस। अभी आपने क्या पढ़ा कि नीचे से कार्बन मोनोऑक्साइड ऊपर की तरफ जाएगा। देखो कार्बन नीचे आया, ऑक्सीजन से मुलाकात हुई, कार्बन मोनोऑक्साइड बना और क्या बना, CO2 gas बना। लेकिन जब ऊपर जाएगा तो इसका मतलब यहां पर कार्बन मोनोऑक्साइड प्रेजेंट रहेगा। अब वही रिडक्शन का काम करता है, कैसे करता है वो देख लेते हैं। हमारे सामने प्रस्तुत है Fe2O3 और कार्बन मोनोऑक्साइड। क्या हुआ, ऊपर से आ रहा था कौन, Fe2O3, नीचे से पहुंच गया कौन भैया, कार्बन मोनोऑक्साइड। अभी तो कार्बन को बर्न करके बनाया था, तो वो आपस में रिएक्शन कर जाएंगे और मैंने पढ़ा ही दिया था क्या बन जाएगा, Fe3O4 बन जाएगा। क्या बन जाएगा बोलो? Fe3O4 बन जाएगा। अगली चीज देखें, जो Fe3O4 है वो कार्बन मोनोऑक्साइड से रिएक्शन करके FeO बना देगा। तो ऊपर वाली रिएक्शन समझ में आ गई तो नीचे हम छाप सकते हैं। अब एक बात और बताता हूं, ये जो दोनों रिएक्शन देख रहे हो ना, ये ऊपर ही वाले टेम्परेचर रेंज में यहां होते हैं। जैसे जैसे हम नीचे की रिएक्शन लिखेंगे आप समझना हाई टेम्परेचर रेंज की रिएक्शंस लिखी जा रही है। इसके बाद अगला देखिएगा, CaCO3 था, हमने ऊपर से क्या डाला मेरे भाई बोलो, ये डाला था ना लाइमस्टोन। लाइमस्टोन इस टेम्परेचर रेंज के आसपास आकर के वो क्या हो जाता है, टूट जाएगा भैया जी, डिकम्पोज हो जाएगा। क्या बनेगा, CaO प्लस CO2 बन जाएगा। जो CO2 गैस बनेगा वो तो निकल के यहां से बाहर आ जाएगा, लेकिन आपके पास क्या प्रेजेंट रहेगा, CaO। प्रश्न मन में जरूर होगा आपके कि भैया एक बात बताओ आप, ये CaO आपने क्यों आखिरकार डाला ही क्यों CaCO3 के? यहां पे CaO अगर बचा रहेगा तब तो वो इंप्योरिटी बढ़ा देगा iron के अंदर। नहीं, एक्चुअली सोच समझ के डाला गया है, क्योंकि हमारे इस Fe2O3 मतलब कि हेमेटाइट के अंदर सिलिका प्रेजेंट होती है एज अ इंप्योरिटी, तो उस इंप्योरिटी को हटाने का काम करते हैं। सिलिका क्या होती है? सिलिका आपको पता होगा SiO2। SiO2 क्या है? इंप्योरिटी, ध्यान देना, SiO2 क्या होती है? इंप्योरिटी है। यहाँ पे हमने बाहर से क्या मिलाया, ये CaO। अब एक्चुअली डायरेक्टली CaO नहीं डालते, तो हम क्या करते हैं, डालते हैं यहाँ पे लाइमस्टोन, और हीट करने पर वो अपने आप कन्वर्ट हो जाएगा। तो आपके पास क्या प्रेजेंट होगा, ये प्रेजेंट होगा। और आपको पता है कि इंप्योरिटी को हटाने के लिए जो चीज़ यूज करते हैं उसको साबुन कहते हैं, लक्स ना, फ्लक्स कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? फ्लक्स कहते हैं। तो फ्लक्स और इंप्योरिटी आपस में मिलके क्या बनाते हैं भैया, स्लैग बनाते हैं। स्लैग बनाते हैं तो देख लीजिए ये हो जाएगा CaSiO3। स्लैग क्या होता है? ये फ्यूजिबल मास है, इसकी डेंसिटी क्या होती है, कम होती है। इसकी डेंसिटी कम होती है किससे, जो iron बनने वाला है उससे। तो होगा क्या कि जो स्लैग होगा ना वो देखो यहां दिखेगा, देखना मॉल्टन स्लैग मतलब कि CaSiO3 आपको यहां पे नजर आएगा। फिर हम इसको निकाल सकते हैं आराम से, क्योंकि इसके अंदर क्या थी, इंप्योरिटी, तो इंप्योरिटी SiO2 यहां से निकल के बाहर आ जाएगा। अगली चीज देख लेते हैं, अगली चीज देख लेते हैं भाई, ये हटाना पड़ेगा क्योंकि इनके भाई साहब की खोपड़ी पे आ चुके हैं। अब समझना, अभी आपके पास क्या प्रेजेंट हुआ, अभी आपने देखा कि FeO प्रेजेंट है, तो जो FeO है वो नीचे की तरफ आएगा और यहाँ पर कार्बन मोनोऑक्साइड प्रेजेंट है, तो इस टेम्परेचर रेंज में आने पर ये भाई साहब इसको रिड्यूस कर देंगे और आपको iron मिल जाएगा और CO2 गैस तो निकल करके बाहर आ जाएगा। अब जो ये iron है वो क्या मोल्टन स्टेज में होगा, क्योंकि वो क्या है भैया, टेम्परेचर ज्यादा तो मेल्ट हुआ रहेगा। वो कहाँ जाएगा देखना भैया यहाँ, तो स्लैग के नीचे क्या रहेगा, आपका मोल्टन iron प्रेजेंट रहेगा। स्लैग का क्या होता है, डेंसिटी कम होती है हमेशा, तो वो ऊपर की तरफ आता है, और जो आपका मेटल होता है उसकी डेंसिटी हायर है तो वो नीचे की तरफ आता है। ठीक है जी, ये कहानी समझ में शायद आ गई होगी, कोई दिक्कत कोई परेशानी आपको नहीं हुई होगी। अब देखो क्या है यहाँ पर, मॉल्टन iron, इसको निकाल दो, इसी को कहते हैं पिग iron. तो ब्लास्ट फर्नेस से जो चीज़ निकलती है उसको पिग iron बोलते हैं। और यहाँ से हम देखिए सॉलिड वेस्ट निकाल देते हैं, ये जो आपका मॉल्टन स्लैग रहता है। अच्छा, जितनी बात समझ में आ गई होगी। अब देखें हमारा जो कार्बन मोनोऑक्साइड है वो कार्बन के साथ रिएक्शन करके ये भी बना सकता है two car two time carbon monoxide. क्यों? क्योंकि अगर ये बनता है उसका फायदा भी मिल जाता है ब्लास्ट फर्नेस में, क्योंकि अक्सर रिएक्शन आप किससे करवा रहे हो, कार्बन मोनोऑक्साइड के ही थ्रू करा रहे हो। अच्छा जी, अब एक चीज़ और देखें, कार्बन जो है वो बर्न होकर के सी ओ टू गैस भी बना सकता है, है ना, और कार्बन मोनोऑक्साइड भी बना सकता है, कार्बन मोनोऑक्साइड भी बना सकता है। अब एक बात और समझना भैया, खाली एक रिएक्शन यहाँ पे आपको दिखेगी जो मैंने बताया था ना कि हाई टेम्परेचर रेंज पे ये कार्बन FeO को रिड्यूस करके ये बना सकता है हाई टेम्परेचर रेंज पे। तो इस टेम्परेचर रेंज पे करीब करीब 2170 केल्विन के आसपास ये रिएक्शन हो पाती है और यहाँ पर आपको iron मिलता है और आपका कार्बन मोनोऑक्साइड निकल के बाहर आ जाता है। ठीक है जी, तो इतनी रिएक्शन भी आपको शायद आपको समझ में आई होंगी, आपको आनंद आया होगा। अगले पर चलते हैं, देखते हैं भैया यहाँ पे जो अब आपने पढ़ा कि जो चीज़ निकलती है, मतलब कि जो iron आपका निकलता है उसको हम कहते हैं पिग iron. क्या कहते हैं? पिग iron. तो ध्यान देंगे, देख लो भैया, पहले वही पुरानी चीज़ है लेकिन आपके सामने प्रस्तुत करता हूँ पिग iron. जो आपका पिग iron है, क्योंकि देखो यार अपन ऊपर से क्या डाल रहे थे, कोक डाल रहे थे, कोक मतलब कार्बन, तो उसके अंदर कार्बन अभी प्रेजेंट रह जाता है, तो वहाँ पे करीब करीब चार परसेंट प्रेजेंट रहता है कार्बन, है ना, तो ये थोड़ी सी इंप्योरिटी ज़्यादा है आपके iron के अंदर। अब देखिए हम करते क्या है, इसके बाद iron को हटाने की कोशिश करते हैं तो इसके बाद बनता है कास्ट iron, यहाँ पर करीब करीब तीन परसेंट रहता है। तो ज़्यादा अगर बोला जाए इम्प्योर कौन है, तो जो निकलता है डायरेक्ट आपकी भट्टी से, आपके फर्नेस से, वो है फोर परसेंट, फिर कास्ट iron में थ्री परसेंट। ये जानना बड़ा जरूरी है, पेपर में अक्सर पूछा जाता है कि बताइए ब्लास्ट फर्नेस से जो आ, आपकी ये जो iron निकल रहा है उसमें से कौन सा फॉर्म ऐसा है जो प्योरेस्ट फॉर्म है। तो याद रखना रॉट iron होता क्या है, पहले पिग iron निकलता है, फिर हम कार्बन को हटा करके कास्ट iron बनाते हैं, फिर कास्ट iron में और हेमेटाइट डाल देते हैं, कास्ट iron में बाहर से प्योर हेमेटाइट डाल देते हैं, और जब वो प्योर हेमेटाइट डलता है ना तो वो क्या करता है, हेमेटाइट इस कार्बन के साथ रिएक्शन करता है और रिडक्शन का प्रोसेस हो जाता है, तो प्योर iron बन जाता है। समझ में नहीं आया? यहाँ पे समझा देता हूँ। हमने, मैंने क्या बोला आपको कि आपके पास जो कास्ट iron है जहाँ पे तीन परसेंट कार्बन है उसके अंदर हमने बाहर से हेमेटाइट मिला दिया, ठीक है। अब कार्बन तो इनके पास प्रेजेंट था, अब हेमेटाइट आएगा तो क्या होगा, ये कार्बन इसको रिड्यूस करेगा और जब रिडक्शन होगा तो iron मिलेगा और क्या बन जाएगा, कार्बन मोनोऑक्साइड गैस बना करके वहां से निकल जाएगा। इतनी बात समझ में आ गई। तो हुआ क्या, जो आपका कार्बन था वो गैस फॉर्म में आ गया तो वहां से निकल के भाग जाएगा। तो इस तरीके से कार्बन का जो कंसंट्रेशन है जो कि कास्ट iron में तीन परसेंट था, वो रॉट iron में बहुत कम है, अप्रॉक्सीमेट point one point two percent ही बसता, इसलिए ये प्योरेस्ट फॉर्म बोला जाता है। इतनी बात शायद आपको क्लियर हुई होगी। एक क्वेश्चन आपके सामने प्रस्तुत कर देता हूं, ये कर लीजिएगा। बाकी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को एक बार आप जरूर अटेम्प्ट करें। मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, प्रसन्न रहिए, आबाद रहिए, जिंदाबाद रहिए। Bye bye, take care.